नमस्कार दोस्तों, अब देखिए हो क्या रहा है यहाँ पर कि China has come to a point जहाँ पर वो सबको थ्रेटन करने की कोशिश कर रहा है। जो भी देश उसके अकॉर्डिंगली वर्क नहीं करता है तो उसको डायरेक्टली धमकी देने की कोशिश कर रहा है, ऐसा प्रतीत होता है। कल ही आपने देखा होगा, हमने वीडियो में देखा था कि बांग्लादेश को उसने धमकी दी थी कि अगर वो क्वाड ग्रुप के साथ किसी प्रकार का अलायंस रखता है तो ये उसके रिलेशंस के लिए अच्छा नहीं होगा। अब यहां पर लेटेस्ट न्यूज आई है कि China has threatened Australia with missile strike. जी हाँ, Australia को डायरेक्टली मिसाइल स्ट्राइक के लिए कहां पर बोला गया, आप यहां पर ये न्यूज देख सकते हो, चाइनीज स्टेट मीडिया। अब देखिएगा चाइनीज स्टेट मीडिया जब मैं कहता हूं तो ये क्या है, ये है द ग्लोबल टाइम्स। और दो ग्लोबल टाइम्स क्या है, डायरेक्टली जो भी सरकार का व्यू होता है वो ग्लोबल टाइम्स में लिखा जाता है। तो उसके अंदर यहां पर बताया गया है कि Australia विथ मिसाइल स्ट्राइक ऐसा बोला जा रहा है। यहां पर भी आप देख पाओगे Chinese state media threatens Australia with missile strike, लेकिन इसका कारण क्या बताया गया है कि यहां पर China का कहना है कि अगर Australia किसी प्रकार का इन्वॉल्वमेंट रखेगा ताइवान के साथ, ताइवान के को सपोर्ट करने की कोशिश करेगा, तो हम यहां पर उसके ऊपर मिसाइल स्ट्राइक करेंगे। ऐसा चाइनीज मीडिया के द्वारा एक तरह से जो द ग्लोबल टाइम्स है, इसका मतलब जो वहां की पार्टी है कम्युनिस्ट पार्टी, उन्हीं के द्वारा एक तरह का ये बयान है। तो इसको डिटेल से जानेंगे कि एग्जैक्टली हुआ क्या और रीजन क्या है, China ने अचानक से ऐसा क्यों बोल दिया, ये भी कारण आपके लिए जानना जरूरी है। चलिए, मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और जैसा कि आपको पता है यूपीएससी के एग्जाम्स आ रहे हैं, अगर आप अपनी प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर हर एक चीज आपको डिटेल में एक जगह उपलब्ध करा दी जाती है। इसके लिए ज्यादा आप हमारे डिस्क्रिप्शन में देख सकते हो, ऐप वगैरह की सारी जानकारी आपको वहां से मिल जाएगी। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली यहाँ पर हो क्या रहा, हम क्यों डिस्कस कर रहे हैं इसके बारे में। तो यहाँ पर जैसा मैं आपको बता रहा था, चाइनीज स्टेट मीडिया क्या है, ग्लोबल टाइम्स, उनके द्वारा यहाँ पर डायरेक्टली थ्रेटन किया गया है। बेसिकली क्या हुआ है, इनके जो एडिटोरियल है पब्लिश किया जाता है, editorial editor in chief Hu Xian, उनके द्वारा यहां पर एक हेडलाइन, एक पूरा एडिटोरियल निकाला गया है, जिसका हेडलाइन आप यहां पर देख सकते हो, China needs to make a plan to deter extreme forces of Australia. मतलब कि वो एक तरह से अपने China की जनता को एक तरह से संबोधन कर रहे हैं, सरकार को कर रहे हैं कि यहां पर हमें एक प्रकार का प्लान बनाना चाहिए ताकि Australia के ऊपर हम प्रेशर क्रिएट कर सकें, Australia के ऊपर एक तरह से यहां पर उसको रोक सकें कि वो किसी प्रकार का इन्वॉल्वमेंट ना करे ताइवान के अंदर। यहां पर ये जो पूरा आर्टिकल है इसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो मैं आपको बताता हूं क्या-क्या बोला गया है। यहां पर उन्होंने बोला है China should retaliate with long range strikes, लंबे दूरी वाला जो मिसाइल्स होते हैं वो हमें Australia के ऊपर कर देना चाहिए अगर, अगर Australia ताइवान के साथ किसी प्रकार से कॉन्फ्लिक्ट में आता है, मतलब ताइवान को सपोर्ट करता है। और आपको पता है कि China और ताइवान के बीच में अच्छा नहीं है, ये मैं आपको आगे बताऊंगा इसके बारे में। लेकिन फर्दर उनके द्वारा बोला गया है I suggest China make a plan, मतलब बेसिकली उनका कहना है कि China को एक प्लान बनाकर प्रिपेयर रहना चाहिए और Australia अगर इन्वॉल्व होता है यहां पर तो हम उसको पनिश करेंगे। The plan should include long range strike, military facilities, मतलब Australia के अंदर जो ऑस्ट्रेलियन सॉइल पर मिलिट्री फैसिलिटीज वगैरह हैं उसको डिस्ट्रॉय करना, इस तरह की चीजों के बारे में बोला गया है। और उनका यह भी कहना है कि china के पास काफी एक्सपीरियंस है, उसके पास प्रोडक्शन कैपेबिलिटी है ताकि वो लॉन्ग रेंज वाली मिसाइल्स कन्वेंशनल वॉर हेड्स के माध्यम से कर सकता है। यहां पर न्यूक्लियर वगैरह का नहीं बोला गया, लेकिन जो कन्वेंशनल मिसाइल्स होते हैं उसके बारे में यहां पर जिक्र किया गया है। लेकिन सबसे पहला आपके मन में क्वेश्चन आएगा कि ऐसा क्या हो गया अचानक से कि china के द्वारा यह वार्निंग दी जा रही है, मतलब इस तरह का क्या हुआ है, कुछ तो हुआ होगा I am sure. तो यहां पर क्या हुआ है ना कि Australia के अंदर जो होम अफेयर सेक्रेटरी हैं माइक पेजुलो, उनके द्वारा जस्ट अभी दो तीन दिन पहले एक बयान आया था और उन्होंने यहां पर कहा drums of war were beating. देखो एक तरह का मुहावरा है, ड्रम्स ऑफ वॉर क्या होता है कि पहले ट्राइबल वगैरह एरियाज में जब युद्ध की शुरुआत हो रही होती है उसके पहले यहां पर ड्रम्स बजाए जाते थे, तो ड्रम्स ऑफ वॉर इसको कहा जाता है, मतलब युद्ध की शुरुआत। तो उन्होंने यहां पर एक मैसेज भेजा था अपने स्टाफर्स को सबको, china का नाम नहीं लिया था लेकिन उनका एक इनडायरेक्ट एक तरह से संकेत था, drums of war beat sometimes faintly and distantly, मतलब कि कई बार ड्रम्स ऑफ वॉर हमें सुनाई देता है, हमारे Australia में नहीं सुनाई दे रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं उनका इशारा था कि ताइवान की तरफ वहां पर ड्रम्स ऑफ वॉर की जो बीटिंग्स हैं वो वो यहां पर चल रही हैं। मतलब एक तरह से उनका इशारा जा रहा था कि हो सकता है कि आगे चलकर यहां पर युद्ध सा माहौल बन सकता है Australia china के बीच में ताइवान को लेकर। और यहां पर सिर्फ यही नहीं, पिछले महीने की बात है जो Australia के डिफेंस मिनिस्टर हैं पीटर डुटन, उन्होंने भी यहां पर एक तरह से वार्निंग दी थी कि पोटेंशियल कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है Australia और china को लेकर। बेसिकली क्या है ना, Australia यहां पर नहीं चाहता कि ताइवान के ऊपर किसी प्रकार का प्रेशर बनाया जाए। China क्या कहता है, china तो यही कहता है कि ताइवान हमारा है, वन कंट्री सिस्टम हम रखना चाहते हैं। लेकिन ज्यादातर आप देश देखोगे बाहर जो है वो ये कहते हैं कि ताइवान अपने आप में एक इंडिपेंडेंट कंट्री है, ऑल्दो ऑफिशियली उसको इतना रिकॉग्निशन नहीं दिया जाता। आई थिंक मैक्सिमम आप कह सकते हो चौदह से पंद्रह देश ही ऐसे हैं जो कि ताइवान को रिकॉग्निशन देते हैं, लेकिन ज्यादातर अभी भी रिकॉग्निशन नहीं देते हैं, क्योंकि china कहता है कि अगर आप ताइवान को रिकॉग्निशन दोगे तो हम आपके साथ व्यापार नहीं करेंगे, आपके साथ टाइज छोड़ देंगे। तो यहां पर जो Australia है वो एक तरह से सपोर्ट में आ रहा है ताइवान के, जो कि china को यहां पर पसंद नहीं आ रहा है। और जहां तक china ताइवान की बात है, ये तो आपको पता ही होगा, काफी सारे वीडियोस हैं ऑलरेडी, आप देख सकते हो studyiq पर। लेकिन ताइवान के अंदर इस समय पॉपुलेशन करीब चौबीस मिलियन के आसपास है और ताइवान एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, डेमोक्रेसी के तौर पर यहां पर लीडर्स चुने जाते हैं। लेकिन जो china है वो एक तरह से अपना फुल सॉवरेनिटी क्लेम करता है। आप देख सकते हो यहां पर आपको पता होगा ये ताइवान स्ट्रेट इसको कहते हैं, ऊपर ये है आपका ईस्ट china सी और नीचे आपको पता है साउथ china सी। और हर जगह जो china है वो कहता है हमारा ही लैंड है, समुद्र भी हमारा है। तो यहां पर इसी प्रकार से जो ताइवान है वो कहता है कि ये तो पूरा लैंड हमारा ही है, लेकिन ताइवान इसको कभी नहीं मानता। ऑल्दो आप देखोगे तो china का बार बार क्लेम आता है, लेकिन इसका जो गवर्नेंस है पिछले सत्तर वर्षों में पूरा डिफरेंट रहा है। ताइवान में तो डेमोक्रेसी रही है, china में भी डेमोक्रेसी रही होगी उनके अकॉर्डिंग, उनके डेफिनेशन के अकॉर्डिंग। लेकिन यहां पर अब आप देखो जो ताइपेई है, जो कैपिटल है ताइवान की ताइपी, वो लोग क्या कोशिश कर रहे हैं कि china को काउंटर किया जाए अलग अलग मेथड से, जैसे कि डेमोक्रेटिक कंट्रीज के साथ हम मिलें, यहाँ पर स्ट्रैटेजिक टाइज को बढ़ाएं। जैसे जैसे कि आपको याद होगा पिछले मैंने एक वीडियो भी बनाया था जहां पर आपसे बातचीत की थी कि ताइवान की तरफ से बयान आया था कि पेरुग्वे में जो वैक्सीन है वो हमने सप्लाई की है भारत की मदद से, क्योंकि यहां पर china जो है वो कह रहा था कि पेरुग्वे को कि हम आपको वैक्सीन सप्लाई कर देंगे लेकिन आप ताइवान के साथ अपने रिश्ते को तोड़ दीजिए। लेकिन फिर ताइवान जो है वो यहां पर जो है भारत की मदद से वैक्सीन पहुंचाया पेरुग्वे के अंदर। तो इस तरह की चीजें देखने को मिलती हैं। ताइवान कोशिश करता रहता है किसी प्रकार से यहां पर चाइनीज एग्रेशन को वो काउंटर कर सके, लेकिन जाहिर सी बात है कितना भी कह लो आप, ताइवान छोटा देश है, china काफी बड़ा देश है, पावर है उसके पास, तो इसलिए वो काफी हद तक दबाने की कोशिश करता रहता है। और अक्सर आप सुनोगे china जो है वो ताइवान के इंडिपेंडेंस को लेकर बहुत ज्यादा नाराज हो जाता है। जब भी बात आती है ना ताइवान इंडिपेंडेंस को लेकर, ताइवान को अलग देश का दर्जा मिलना चाहिए, यूएन के अंदर रिकॉग्निशन मिलनी चाहिए, तो ये कहता है कि अगर ताइवान इंडिपेंडेंस का सिंपल अर्थ है वॉर, मतलब ताइवान इंडिपेंडेंस होगा हम वॉर छेड़ देंगे, क्लियर उसका यहां पर स्टैंड है। लेकिन यहां पर china और Australia के बीच में भी आप देखोगे तो लंबे समय से आपको मतभेद देखने को मिलेगा। यहां पर पिछले वीक की ही बात है, आप देख सकते हो china का जो national development and reform commission है उन्होंने कहा कि 2014 से एक डायलॉग स्टार्ट हुआ था, China Australia strategic economic dialogue, हम इसको यहां पर तोड़ देंगे अगर आप यहां पर ताइवान को किसी प्रकार से सपोर्ट करोगे। मतलब उनके बीच में हमेशा कुछ ना कुछ प्रॉब्लम ही चल, चल रही है, देखने को मिल रहा है। और china का बयान यह है कि जो Australia है वो एक तरह से कोल्ड वॉर के माइंडसेट से काम कर रहा है, आइडियोलॉजिकल डिस्क्रिमिनेशन देखने को मिल रहा है। ये भी आपको याद होगा कि Australia ने डिमांड किया था कि कोविड नाइन्टीन वाला जो पूरा मुद्दा है उसको अच्छे से जांच की जाए। रिसेंटली हमने वीडियो भी देखा कि द ऑस्ट्रेलियन न्यूज़पेपर है Australia के अंदर, उन्होंने तो यहां पर कह दिया कि 2015 से वेपनाइजेशन की तैयारी चल रही है, china के द्वारा डिस्कशन किया गया था, वो सब हमने वीडियोस में देखा था। लेकिन इसके अलावा एक और रिसेंटली आपने मुद्दा देखा होगा बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को लेकर। अब Australia के अंदर आप देखोगे तो बहुत सारे टेरिटरीज आपको देखने, जो जो प्रोविंसेस कहते हैं हम इनको स्टेट कहा जाता है, तो यहां पर जो विक्टोरिया स्टेट है, ठीक है, काफी पॉपुलेटेड रीजन है ये विक्टोरिया स्टेट, इन्होंने डायरेक्टली, ये स्टेट ने डायरेक्टली china के साथ यहां पर बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के तहत जो है वो जो है आपका एग्रीमेंट कर लिया था, दो एग्रीमेंट किया था। उस दो एग्रीमेंट को यहां पर जो ओवरऑल Australia की सरकार है, जो यूनियन गवर्नमेंट है, उन्होंने उसको कैंसिल कर दिया। अब ये भी china को पसंद नहीं आया, china ने कहा कि ये अनरीजनेबल है, प्रो प्रोवोकेटिव है और इसकी वजह से बायलैटरल रिलेशंस हमारे बीच में खराब हो जाएंगे। तो ये जो मतभेद है आपको Australia china के बीच में लगातार देखने को मिल रही है। लेकिन अब लास्ट में मैं आपको थोड़ा ताइवान का जो मुद्दा चल रहा है, आपको पता होगा कि लगातार क्या कोशिश की जा रही है, चा, जो china है वो प्रवोक करता रहता है ताइवान को, अपने अब जो उनके फाइटर जेट्स वगैरह हैं उनको भेजता रहेगा और अपने जो नवल शिप्स वगैरह हैं उनको यहाँ पर भेज देता है। तो लगातार वो प्रवोक करता रहता है ताइवान को। ताइवान भी इस समय चिंता में है कि वो करे क्या आखिरकार, क्योंकि कितना भी ताइवान कर लेगा वो खुद से लड़ नहीं सकता है china से, राइट। और ये आप न्यूज भी देख सकते हो, पिछले महीने की न्यूज थी, China sends 25 fighter planes near Taiwan in biggest drill this year. तो इस तरह की चीजें हैं जिसकी वजह से china को पसंद नहीं आता। अभी रिसेंटली आप देखोगे तो जी सेवन का जो मिनिस्टीरियल लेवल समिट हुआ था, जिसमें आपको पता है हमारे एस जयशंकर साहब गए थे, उनको कोविड वगैरह हो गया, वो एक अलग चीज़ है, वो उनको आइसोलेशन में रखा गया है। लेकिन ये जो पूरा जी सेवन का मिनिस्टीरियल लेवल मीटिंग हुआ था उसमें भी यहाँ पर जो जो बाइडन है और जो सुगा है जापान के प्राइम मिनिस्टर, उन्होंने कहा कि ताइवान जो स्टेट है उसमें स्टेबिलिटी रहनी चाहिए। यही कोशिश की जा रही है कि यहाँ पर ये पर्टिकुलर रीजन स्टेबल रहे। जहां तक अगर हम मिलिट्री बैलेंस की बात करें तो ऑब्वियस सी बात है ये पूरी तरह से इंबैलेंस आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर हर एक चीज को कंपेयर किया गया है, ग्राउंड फोर्सेस ताइवान के पास कितने हैं, मेनलैंड चाइना के पास कितने हैं, नवल फोर्सेस, कॉम्बैट एयरक्राफ्ट, ये सब आप चाहो तो एक बार देख सकते हो। लेकिन आई होप कि इसका जो पूरा मूलभूत चीजें आपको समझ में आ गई होंगी, प्रॉब्लम यहाँ पर क्या देखने को मिल रहा है Australia, ताइवान और चाइना के बीच में। तो जाने से पहले मैं आपके लिए एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लेकर आया हूं। अभी मैंने आपको बताया था ईस्ट चाइना सी आपको देखने को मिलेगा, यहां पर आपको ईस्ट चाइना सी देखने को मिलेगा। यहां पर एक पर्टिकुलर आइलैंड है जिसको लेकर विवाद है, ठीक है, वो आइलैंड के बारे में मैंने दो स्टेटमेंट डाला है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, इसको सही तरीके से करिएगा। इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, अगर आप वहां पर नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं विथ राइट एक्सप्लेनेशन। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, study I Q app पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.